हेलो स्टूडेंट्स, मैं वीना गुप्ता। आज मैं आपको Partnership में आगे बताने जा रही हूँ merits and limitation of partnership. जैसा हम लोगों ने देखा मेरिट्स में जैसे सबसे पहले या कह सकते हैं साझेदारी के क्या लाभ होते हैं। सबसे पहला है इजी फॉर्मेशन। इजी फॉर्मेशन का मतलब वही हुआ स्थापना में सुगमता। साझेदारी जैसा हम लोग जानते हैं कि साझेदारी की स्थापना के लिए किसी तरह का लीगल फॉर्मेलिटीज़ करने की ज़रूरत नहीं होती, या हम कह सकते हैं कि कानूनी हस्तक्षेप या औपचारिकताओं को पूरा करने की आवश्यकता नहीं होती है या उसकी ज़रूरत नहीं होती है। फिर उसी तरह से जैसे एकाकी व्यापार की तरह ही साझेदारी व्यवसाय का भी रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य नहीं होता है या कंपलसरी नहीं होता है। इसके लिए इसकी स्थापना के लिए व्यवसाय में अधिक धन की भी ज़रूरत नहीं होती या कह सकते हैं अधिक एक्सपेंसेस की भी ज़रूरत नहीं होती है। और इसकी स्थापना इसी तरह से देखते हैं कि बहुत ही सरल होता है क्योंकि कोई लीगल फॉर्मेलिटीज़ नहीं है। और दूसरी बात, इसमें ज़्यादा व्यय की भी आवश्यकता नहीं है, लीगल फॉर्मेलिटीज़ के साथ साथ मतलब एक्सपेंसेस की भी आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए इस व्यवसाय को फॉर्म करने में आसानी होती है। तो ये सबसे पहला है इजी फॉर्मेशन। दूसरा है बैलेंस डिसीजन। साझेदारी में क्या होता है कि अनेक गुणों वाले व्यक्ति का सम्मिश्रण होता है, या कह सकते हैं बहुत तरह के व्यक्ति मिलकर के इस बिज़नेस को चलाते हैं, जिससे क्या होता है कि इसमें जितने भी निर्णय जो लिए जाते हैं वे सभी साझेदारों के सलाह से होते हैं। इस प्रकार कह सकते हैं कि व्यवसाय के लिए लिया गया हर एक निर्णय जो होता है वो संतुलित और बैलेंस्ड होता है। नेक्स्ट है मोर फाइनेंशियल रिसोर्सेज। जैसा हम लोग जानते हैं कि एकाकी व्यापार में जो पूंजी की कमी को हम लोगों ने देखा था वो यहाँ पे नहीं पाया जाता है। कह सकते हैं कि इस एकाकी व्यवसाय में पूंजी की कमी पाई जाती है, लेकिन साझेदारी व्यवसाय में पूंजी की कमी नहीं पाई जाती है। कितने साझेदार जो होते हैं वो वित्तीय साधन मिला करके, सभी साझेदार मिल करके कह सकते हैं विशाल पूंजी इकट्ठा हो जाती है। नेक्स्ट है जोखिम का बंटवारा, या कह सकते हैं डिवीज़न ऑफ रिस्क। एकाकी व्यापार में जैसा होता है कि रिस्क एक ही व्यक्ति को सहना होता है, और इसमें क्या होता है, हानि होने की दशा में या रिस्क होने की दशा में या लॉस होने की दशा में एकाकी व्यापार की तरह सारा बोझ एक ही व्यक्ति पर नहीं पड़ता है, बल्कि अनेक व्यक्ति में विभाजित हो जाता है या अनेक व्यक्ति में वो बढ़ जाता है। इससे क्या होता है कि जोखिम वाले व्यवसायों के लिए यह बहुत ही उपयुक्त व्यवस्था होती है। नेक्स्ट है सिक्रेसी, या कह सकते हैं गोपनीयता। गोपनीयता कंपनी की तरह जो होता है, कंपनी की तरह साझेदारी फर्म में भी जो खाता की जो जानकारी होती है वो जनता के सामने प्रस्तुत करना पड़ता है या सभी जनता को बताना पड़ता है। इस तरह से कंपनी की तरह इसमें अधिक गोपनीयता बनी रहती है। और एकाकी व्यापार में क्या है कि सारी बातें गुप्त रहती हैं और उसमें अकेला व्यक्ति ही सारी बातों को जानता है, लेकिन इसमें क्या होता है, सारी बातें सभी साझेदारों को बताने की आवश्यकता होती है, इसलिए इसमें गोपनीयता नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट है लिमिटेशन, या हम कह सकते हैं कि साझेदारी की सीमाएँ। साझेदारी की सीमाएँ में जैसा पहला पॉइंट हम लोग देख रहे हैं, अनलिमिटेड लायबिलिटी।
अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब होता है सभी साझेदार जो होते हैं उनका दायित्व असीमित होता है या अनलिमिटेड होता है। या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि साझेदारों का सम पूरा दायित्व जो होता है के लिए हर एक साझेदार संयुक्त रूप से आ, मिला हुआ या फिर अलग अलग दोनों प्रकार से वो उत्तरदायी होता है। जैसा हम उदाहरण के लिए कह सकते हैं कि साझेदारी फर्म जो होता है कि समापन की दशा में या जैसे वो डिस्क्लोज़ किया जाता है या फिर कह सकते हैं कि जब क्लोज़ करने की ज़रूरत होती है कि दशा में फर्म की जो देनदारियाँ होती हैं उनकी संपत्तियों से अधिक अगर होती हैं तो लेनदार किसी भी साझेदार से व्यक्तिगत रूप से अथवा सभी साझेदारों को संयुक्त रूप से अपना ऋण वसूलने के लिए अधिकारी होते हैं। या हम ये कह सकते हैं कि सभी साझेदार उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जो भी दायित्व होता है वो सभी लोग मिलकर के उसको बियर करते हैं। नेक्स्ट है लिमिटेड रिसोर्सेज या कह सकते हैं सीमित साधन। साझेदारी व्यवसाय में क्या वित्तीय साधन साझेदारों का व्यक्तिगत पूंजी और उनके ऋण लेने की क्षमता तक ही सीमित होती है। व्यवसाय का जो विस्तार होता है के समय जो ज़रूरत होती है कि वित्तीय साधन जो होते हैं वो कम पड़ने लगते हैं। ऐसी स्थिति में पुराने साझेदार को जो उनकी वित्त प्रदान करने की जो सीमा होती है वो समाप्त हो चुकी रहती है और यदि सीमा के बाद नए साझेदारों को भी फर्म में सम्मिलित नहीं किया जा सकता। अतः यह ज़रूरत होता है कि निरंतर विकास होने वाले या बड़े आकार के व्यवसाय के लिए साझेदारी व्यवस्था उपयुक्त नहीं होती है, क्योंकि इसमें जो होता है सोर्सेज ऑफ रिसोर्सेज या कह सकते हैं लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं और सोर्सेज उतना वास्ट नहीं होता है या ज़्यादा नहीं होता है। नेक्स्ट है लैक ऑफ हार्मोनी या हम कह सकते हैं लैक ऑफ ये समन्वय का अभाव या कोऑर्डिनेशन का अभाव। व्यापार की सफलता अपनी सूझबूझ, विश्वास और सहयोग पर निर्भर करता है। कोई भी व्यवसाय जैसा हम जानते हैं कि आपसी समझबूझ और विश्वास पर या कॉपरेशन पर डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, परंतु इसमें क्या होता है कि अधिक व्यक्ति होने और के कारण उनके विचार में जो होती है वो भिन्नता आती है या एक जैसी नहीं होती है, जिसके परिणाम स्वरूप हम कह सकते हैं कि उनमें झगड़े होने लगते हैं, समन्वय का अभाव या कोऑर्डिनेशन का अभाव पाया जाता है। कई बार तो ऐसी स्थिति आती है कि साझेदारी व्यवसाय असमय ही कह सकते हैं या समय से पहले ही बंद होने की नौबत भी आ जाती है। नेक्स्ट है लैक ऑफ कंटिन्यूटी या निरंतरता का अभाव। जैसा हम लोग जानते हैं कि साझेदारी का जो अस्तित्व होता है या जो उसका एग्जिस्टेंस होता है वो असीमित, अनिश्चित होता है, अनसर्टेन होता है। यदि जैसे कह सकते हैं किसी फर्म में केवल दो ही साझेदार हों और किसी एक साझेदार की मृत्यु हो जाए या पागल हो जाए या दिवालिया हो जाए तो साझेदारी व्यवसाय का अंत हो जाता है या बंद हो जाता है। इस तरह से व्यवसाय का बंद होना एक सामाजिक हानि या कह सकते हैं सोशल लॉस है और इससे कर्मचारी और ग्राहकों को भी बहुत असुविधा होती है। इस तरह से इसका एग्जिस्टेंस जो होता है वो सीमित होता है, अनसर्टेन होता है। किसी भी साझेदार की मृत्यु होने से, पागल होने से या दिवालिया होने से व्यवसाय पर इसका असर पड़ता है। नेक्स्ट है लैक ऑफ पब्लिक फेथ, या कह सकते हैं जनता के विश्वास का अभाव। क्योंकि जैसा हम लोग जानते हैं कंपनी की तरह साझेदारी व्यवसाय के वार्षिक खाते को जनता के सामने प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। एनुअल रिपोर्ट जैसा हम लोग कह सकते हैं कि एनुअल रिपोर्ट जनता के सामने नहीं लाया जाता, इसलिए जनता को व्यवसाय की वास्तविक स्थिति नहीं मालूम हो पाती है। कई बार तो ऐसा होता है, धारणा जैसा है, कई बार एक ऐसी बात भी आती है कि व्यवसाय ग्राहकों को बहुत अधिक लाभ कमा रहा है और विशेषकर जैसे ऋणदाता जो होते हैं उनकी वास्तविक आर्थिक स्थिति का भी जानकारी के अभाव में साझेदारी व्यवसाय को ऋण देने में संकोच होता है। या हम ये कह सकते हैं कि जनता का इस पर इतना विश्वास नहीं हो पाता है क्योंकि जनता के सामने ये एनुअल रिपोर्ट प्रस्तुत नहीं करते हैं और जिसके कारण क्या होता है कि इनको लोन लेने में या ऋण देने में भी दूसरी पार्टी या थर्ड पार्टी संकोच करती है, क्योंकि इस पर उतना फेथ नहीं होता, इनका एक्चुअल रिपोर्ट जनता के सामने नहीं रहने के कारण। इस तरह से हम लोग देखते हैं कि साझेदारी व्यवसाय में उसके मेरिट्स तो हैं ही, लेकिन साथ साथ लिमिटेशन भी बहुत कुछ है। और जैसा दोनों की हालत में देखते हुए क्या कहा जा सकता है कि साझेदारी व्यवसाय दो लोगों के बीच का एक संबंध होता है या दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर के इस व्यवसाय को चलाते हैं, तो अपने इसके कुछ खामियां भी हैं और कुछ इसके फ़ायदे भी हैं। तो साझेदारी व्यवसाय में कह सकते हैं कि निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि यह प्रारूप उस दशा में अधिक उपयुक्त होगा जब व्यवसाय का आकार छोटा स्तर का हो और साझेदारों में आपसी सूझबूझ तथा संभावना बनी रहे, तब ऐसी हालत में साझेदारी व्यवसाय ज़्यादा उपयुक्त और सुटेबल मानी जा सकती है। नेक्स्ट फिर हम लोग इसमें आगे देखेंगे, उसके बाद फिर आगे बात करेंगे टाइप्स ऑफ पार्टनर्स, या कह सकते हैं कि साझेदारों के प्रकार, कितने प्रकार के साझेदार होते हैं, जिसमें बहुत तरह के हैं, उसको हम लोग नेक्स्ट डे बात करेंगे। Thank you.